नमस्कार। वक्री ग्रह होते क्या हैं? जब कोई ग्रह वक्री होता है तो उसके परिणाम बदल जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि ग्रहों के वक्री होने से उनके परिणाम उल्टे हो जाते हैं, जबकि ऐसा होने पर होता ये है कि ग्रह पीछे पिछले खाने में चला जाता है और एक साथ दो भावों को प्रभावित करता है और उनके दृष्टि काफ़ी सारे भावों पर पड़नी शुरू हो जाती है। इसलिए ग्रह जब वक्री होते हैं तो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो जाते हैं। सूर्य और चंद्रमा कभी वक्री नहीं होते हैं, जबकि राहु और केतु सदैव वक्री रहते हैं। ग्रहों की तमाम तरह की स्थितियाँ होती है। स्थान की स्थिति है, दिशा की स्थिति है, बल और गति की स्थिति है। ग्रहों की जो बल है, गति है, उसके आधार पर मुख्यतः तीन तरह की स्थितियाँ होती है, मार्गी, वक्री और अतिचारी। ये तीन स्थितियाँ हैं। जब कोई ग्रह सामान्य गति से भ्रमण करता है तो उसे मार्गी कहते हैं। जब तीव्र गति से चलता है, नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा, तो उसे अतिचारी कहते हैं। और जब तीव्र गति से चलने के चक्कर में उसके स्पीड को बैलेंस किया जाता है और वो पीछे की तरफ चलने लगता है तो उसे वक्री कहते हैं। वास्तव में कोई ग्रह कभी भी पीछे या उल्टा नहीं चलता है। उनके ज़्यादा स्पीड की वजह से आभास होता है कि ग्रह पीछे की तरफ जा रहे हैं। इसी आभास को ग्रहों का वक्री होना कहा जाता है। ग्रहों के वक्री होने का प्रभाव क्या है, हम आपको बताते हैं। मंगल ग्रह अगर वक्री हो तो उसके होने से कुंडली पर प्रभाव क्या होता है? देखिए, वक्री मंगल अगर कुंडली में मंगल वक्री है तो व्यक्ति बहुत साहसी और उदार होता है, अच्छा सर्जन होता है। लेकिन वक्री मंगल पर खराब ग्रह का प्रभाव हो तो व्यक्ति अपराध की तरफ चला जाता है। अगर वक्री मंगल दुष्प्रभाव दे रहा है तो ऐसी दशा में मंगलवार का व्रत रखना चाहिए, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। अब हम बात करते हैं वक्री बुध की। वक्री बुध होने से व्यक्ति चालाक होता है, किसी भी प्रकार से धन कमाना जानता है। लेकिन वक्री बुध के ऊपर खराब ग्रहों का प्रभाव हो तो व्यक्ति स्वार्थी भी होता है और कभी-कभी दरिद्र भी होता है। अगर वक्री बुध की वजह से दुष्प्रभाव नजर आ रहे हैं तो आप बुधवार के दिन हरी चीज का दान करें। अब हम बात करते हैं बृहस्पति की। कुंडली में अगर बृहस्पति वक्री है तो क्या प्रभाव है? वक्री बृहस्पति होने से व्यक्ति आध्यात्मिक होता है और ज्ञानी होता है। इसकी वजह से व्यक्ति नीचे से काफ़ी ऊंचाई तक पहुंच जाता है, लेकिन इसके कारण व्यक्ति को शुरू में जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है। अगर वक्री बृहस्पति की वजह से जीवन में कुछ खराब प्रभाव प्राप्त हो रहे हैं तो आप शिव जी की शरण में जाएं, शिव जी की पूजा करें, आपको बहुत लाभ होगा। अब हम बात करते हैं वक्री शुक्र की।
वक्री शुक्र होने से व्यक्ति बहुत आकर्षक होता है, खूबसूरत होता है। दिखने में कैसे भी होंगे, लेकिन वो उनका चेहरा अट्रैक्ट करेगा। इसके दूसरे, इसके है कि इस कारण से व्यक्ति अक्सर ग्लैमर में, फ़ील्ड मीडिया में वाले कला के क्षेत्र में जाते हैं। लेकिन शुक्र वक्री होने से चरित्र को कमज़ोर करता है यहाँ पर, और व्यक्ति को जीवन में सही साथी नहीं मिल पाता है। अगर कुंडली में वक्री शुक्र है और खराब प्रभाव दे रहा है, हमने जो आपको बताया उसके दुष्प्रभाव, अगर ऐसा कुछ मैच हो रहा है तो आप भगवान सूर्य की उपासना करें। उनको नित्य दिन सुबह में प्लेन वाटर आप अर्पित करें, जल अच्छा रहेगा। वक्री शनि, इसके परिणाम क्या होते हैं, कैसे बचा जाए इनके दुष्प्रभाव से? देखिए, वक्री शनि या तो व्यक्ति को राजा बना देता है या फिर रंक। अगर ये कुंडली में है तो आपके ऊपर पूर्व जन्म का प्रभाव जरूर होता है और कभी-कभी व्यक्ति जन्म से ही विलक्षण और अद्भुत दिखाई देता है। विलक्षण मीन्स बहुत ज़्यादा कुछ अलग हटके, बहुत ज़्यादा बुद्धिमान, हर तरह से अच्छाई भरी हुई। अगर वक्री शनि का दुष्प्रभाव हो तो इसकी वजह से जीवन में दरिद्रता का भी सामना करना पड़ सकता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि वक्री शनि की वजह से आप दरिद्रता का सामना कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा लाइफ डमाडोल हो रहा है, तो ऐसी दशा में आप पीपल का ढेर सारा वृक्ष लगाएं और जल दें, सेवा करें। अपने हाथों से खुद लगाएं तो ज़्यादा बेहतर परिणाम आपको प्राप्त होंगे। Thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे।